यह है vividh Bharati.
Patravali में सुनिए श्रोताओं के पत्र और उनके उत्तर।
सभी श्रोताओं को अमरकांत
और रेणु चतुर्वेदी का नमस्कार।
नमस्कार। रेणु जी, हमारे यहाँ से तमाम कार्यक्रम जब हम प्रसारित करते हैं तो इस बात का बहुत ख्याल रखते हैं कि श्रोताओं का सिर्फ मनोरंजन ही ना हो, उन्हें रोचक जानकारियां भी मिलें और उनके स्वास्थ्य से जुड़ी बातें भी हम करते हैं।
जी। जी।
और अक्सर हमारी यही कोशिश होती है कि मनोरंजन, मन का रंजन होता रहे, तो स्वस्थ मन जब रहेगा तो निश्चित रूप से हर चीज अच्छी लगती है।
क्या बात है, बिल्कुल। और बहुत कुछ उसका असर जो स्वास्थ्य पर भी पड़ता है।
बिल्कुल। तो स्वास्थ्य की बात मैं इसलिए कर रहा था कि आज एक पत्र मेरे हाथ में है, भिलाई चरोंदा के हमारे श्रोता मुकेश पांडे और सागर पांडे जी का है। इसको मैं शब्दशः नहीं पढ़ूंगा, लेकिन इसमें ये जो लिखा है कि आज ग्रामीण अंचल में जो स्थिति है कि स्वास्थ्य की वैसी सुविधाएं पूरी अभी भी नहीं पहुंच पाई हैं कई जगहों पे, जहां तक विविध भारती पहुंचती है, इसलिए ये बात इन्होंने लिखी है कि विविध भारती की रीच जो है वो देश के हर कोने तक है।
जी। जी हाँ। जी हाँ। बहुत सुदूर गाँव तक है। जी हाँ।
तो कई जगहों पर स्वास्थ्य की वो सेवाएं वहां नहीं है, तो इसके कारण इन्होंने हमारे सेहतनामा कार्यक्रम की तारीफ तो की है, लेकिन साथ में इन्होंने इस बात को जस्टिफाई करते हुए कहा है कि क्यों विविध भारती को इस तरह के कार्यक्रम करते रहना चाहिए।
हम्म हम्म।
जैसे कि इनका कहना है कि ग्रामीण अंचल में जहां पे अंधविश्वास भी काफी फैले हुए रहते हैं, तो वो चेचक को लेके बड़ी भ्रांतियां हैं, इलाज नहीं कराते हैं लोग, और उसकी वजह से क्या है, उसका परिणाम ये होता है कि बच्चा, अक्सर बच्चों में ये ज्यादा होता है, तो जो बच्चा है वो या तो प्राण गंवा दे या दाग रह जाएं, निशान रह जाएं, कभी आंखें चली जाती हैं, कई इस तरह की जो चीजें हैं वो हो जाती हैं।
भ्रांति है। जी हाँ, बिल्कुल। कभी कभी आंखें चली जाती हैं। जी जी जी। जी जी।
फिर इसके अलावा इन्होंने एक और उदाहरण दिया है कि कई गांव ऐसे हैं, कई ऐसे अंचल हैं जहां पर बच्चों को जब बहुत छोटे होते हैं, बच्चे जब बराबर नहीं बता पाते हैं और अगर उनके पैर में दर्द होता है तो गांव में इस तरह की परंपरा है, इनके पत्र में लिखा है कि ऐसी परंपरा है कि अगर बच्चे के पैर में ज्यादा दिन तक दर्द रहता है तो वो एक चमीटा भगवान के सामने रखकर फिर उसको उठाकर उसको आग में गर्म करते हैं, लाल करते हैं और उस चमीटे, गर्म चमीटे से पैर को दाग देते हैं।
जी।
तो उनका ये मानना है कि इससे जो पैर का दर्द है वो ठीक हो जाता है। तो ये सारी बातें लिखते हुए इन्होंने ये कहा है कि आपको सेहतनामा कार्यक्रम जितना ज्यादा से ज्यादा आप कर सकते हैं करें, और इस तरह के विषयों को ज्यादा उठाएं जिसमें कि अंधविश्वास और इस तरह की जो परंपराएं हैं, रूढ़िवादिताएं हैं, वो दूर हो सकें। और अंत में इन्होंने चेचक को लेकर भी एक अलग गुजारिश की है कि चेचक को लेकर एक कार्यक्रम विशेष रूप से आप अपने यहाँ से प्रसारित करवाएं उसमें इन सारी बातों का समावेश भी हो। ये बात इन्होंने लिखी है।
बहुत मुकेश और सागर जी ने तो बिल्कुल दिल को हिला देने वाली बात की है और ऐसा पत्र लिखा है अमरकांत जी कि जैसे कहते हैं ना कि कुछ भी जवाब ही नहीं रह गया हम लोगों के पास।
जी।
और बात जहाँ तक है कि रूढ़िवादिता की, अंधविश्वास की, ये तो ऐसी चीज़ है कि हम मानते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में ज़्यादा है, लेकिन शहर भी इससे अछूता नहीं है। ये सारी चीज़ें जिसके मन में है वो है, चाहे वो छोटे रूप में हो या बड़े रूप में हो या किसी और रूप में हो। हाँ, जो आपने वर्णन किया है वो वाकई दिल को दहला देने वाला है। और ये विषय जो है अंधविश्वास वाली बातें हैं, ये हम जाहिर है कि सेहतनामा में नहीं ले सकते, लेकिन हम कोशिश करेंगे ज़रूर कि और कार्यक्रमों में इसे शामिल करें और किसी अन्य तरीके से हम उसे आप तक पहुंचाएं और लोगों को इसकी जानकारी दें। और चेचक की जहां तक बात है, ऐसा मान के चलते हैं कि हिंदुस्तान मुक्त हो चुका है, उससे हमारा देश मुक्त है, इस तरीके की बातें नहीं आती, लेकिन आपने कहा है तो हम ज़रूर इस पर कार्यक्रम करेंगे और हम नोट कर लेते हैं। वाकई आपने सोचा और इतने संवेदनशील हैं आप, हम आपको बहुत बहुत शुक्रिया कहते हैं। और इसके साथ ही एक बात और है अमरकांत जी कि हम लोग सिर्फ मुंबई की बात नहीं, और भी जो शहर हैं वहाँ पर भी हम जब रहे हैं तो सिर्फ ग्रामीण अंचल नहीं, छोटे शहर भी जो होते हैं वहाँ पर इस तरीके के बड़े डॉक्टर या ज़्यादा अनुभवी डॉक्टर या विशेषज्ञ विषय के नहीं मिल पाते हैं, तो उन्हें भी इसकी बहुत जानकारी मिलती है और लाभ मिलता है हमारे श्रोताओं को। तो हमें अच्छा लगता है कि हमारे देश के कोने कोने के जो हमारे श्रोता बैठे हुए हैं, हमारे साथी हैं, हमारे परिवार के सदस्य हैं, वो इसका लाभ उठाते हैं और सच मानिए हम आपके लिए ही ये कार्यक्रम करते हैं। ऐसा पत्र कहना चाहिए दिल को छू जाता है।
जी।
तो ये इस तरीके की जो भ्रांतियां हैं, खासतौर से भ्रांतियां पता है कि ये गलत है हमारी भ्रांति, फिर भी कहीं ना कहीं मन में डर है। श्रोताओं से हम गुजारिश करेंगे कि कम से कम जो विशेषज्ञ हमारे आते हैं, डॉक्टर्स जब बताते हैं तो उन पर भरोसा कीजिए और इस तरीके की बातों से, अंधविश्वास से दूर रहिए।
और अगला पत्र मेरे हाथ में रेणु जी गणेश प्रसाद सुरका अग्रवाल इनका है।
जी।
ये गणेश नगर गोंदिया में रहते हैं। इनकी उम्र है तिहत्तर वर्ष।
जी।
और इनका कहना है कि सबसे पहले vividh Bharati के समस्त परिवारजनों को दीपोत्सव पर खुशियों का उज्जवल प्रकाश। ये चार नवंबर को पत्र लिखा है जो अब हमारे पास पहुंचा है।
जी हाँ।
कार्यक्रम परिवर्तन जो आपने किया उसमें अपने आप को ढालने की कोशिश में मैं लगा हुआ हूं और पुरजोर कोशिश जारी है।
<laughs> ओह
भूले बिसरे गीत कार्यक्रम को आपने एक घंटे का करके मेरे मन की बात बिना कहे सुन ली और मान भी ली। आपने Patravali का भी नया समय जो है वो कुछ समय आपने बढ़ाया है जिसके बारे में मैं जानता नहीं हूं, तो कृपया आप इसका जो नया समय है वो भी बता दें।
ओह।
ये मैंने इस पत्र को, हालांकि ये पिछली टाइम ही आया था, लेकिन मैंने इसको बचा के रखा था क्योंकि इनको शुक्रवार वाले समय की जानकारी नहीं थी, इसलिए मैंने आज ये सोमवार वाले कार्यक्रम में इसको <laughs> शामिल किया है।
पुराना है। जी। हम्म हम्म।
तो गणेश प्रसाद जी, अब आप समझ गए, अमरकांत जी ने स्वयं बता दिया कि शुक्रवार को भी इसी समय यानी कि सात बजकर पैंतालीस मिनट से आप Patravali सुन सकते हैं। पुनः प्रसारण नहीं है, बल्कि ये नए पत्रों को लेकर हम हाजिर होते हैं आपके लिए। और पुराने पत्रों की बात चली अमरकांत जी, तो ये प्रज्ञा पुरोहित ने भी योगी नगर से हमारे पास भेजा है और इन्होंने भी दीपावली के लिए बहुत बड़ा सा ये ग्रीटिंग कार्ड भेजा है हमारे पास।
बहुत सुंदर कार्ड है।
बहुत सुंदर और बहुत उम्दा कार्ड है। हम गुजारिश करेंगे श्रोताओं कि इतना पैसा ना खर्च करें आपकी।
हाँ, बड़ा महँगा दिख रहा है।
<laughs> जी हाँ, तो हम चाहते हैं कि आपकी जो बातें हैं, आपकी जो भावनाएँ हैं, हम तक पहुंच जाती हैं। सिर्फ और सिर्फ पचास पैसे के पोस्ट कार्ड में आप अपनी भावनाओं को हम तक भेजें।
गणेश प्रसाद जी ने आगे लिखा है कि मैंने अपनी मौलिक और अप्रकाशित कहानी आपको ईमेल की है और यदि आपके नियमानुकूल हो तो उन्हें आप कार्यक्रमों में शामिल करें।
जी। अच्छा, कार्यक्रम में शामिल। जी।
आपने कहानी लेखन का सुअवसर दिया, इसके लिए आप धन्यवाद के पात्र हैं। भूले बिसरे गीत कार्यक्रम में आपने संगीतकार शंकर जयकिशन के गाने सुनवाकर हमारे मन के मयूर को नाचने पर विवश कर दिया। तारीख तो मुझे याद नहीं कब किया था आपने ऐसा, लेकिन बहुत बहुत धन्यवाद।
गणेश प्रसाद जी, जब आपने पत्र लिखा होगा और जब कार्यक्रम सुना, उसके बाद आज जब आप Patravali में कार्यक्रम में आप अपने पत्रों का जवाब सुन रहे हैं, तो जाहिर है आज भी आप उतने ही खुश होंगे और हम चाहते हैं कि हमारे श्रोता ऐसे ही खुश रहें और उनका मन मयूर नाचता रहे।
जी रेणु जी, रोशन कुमार और लबी श्रीवास्तव अमरपुर पेंड्रा छत्तीसगढ़ के श्रोता हैं। इनका कहना है कि अगर हम कभी मुंबई आ जाएं और आपके vividh Bharati केंद्र को देखना चाहें तो हमें इसके लिए किस दिन किस समय आना होगा, कृपया पूरा विवरण उत्तर में दीजिए आप।
जी। जी। <laughs> आप जब आना चाहते हैं तो कार्यालय दिवस हो और कार्यालय समय हो, यानी कि जो आपको पता है हमारा कार्यालय सोमवार से शुक्रवार तक खुलता है और जो कार्यालय समय है, अवधि जो है वो सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे तक है। तो आप इसके बीच में किसी वक्त आएँ और अगर कुछ विशेष अवसर नहीं रहा तो आपको हम ज़रूर दिखाएंगे, आपसे मुलाकात हो सकती है।
जी, अब एक बड़ा सा पत्र मेरे हाथ में है। हमारे श्रोता हैं, इनका नाम है अनंत गोपाल आगवेकर, कशेली राजापुर जिला रत्नागिरी से ये पत्र आया है।
जी।
हमें इन्होंने नमस्कार कहने के बाद ये कहा है कि मैं आपकी फरमाइश प्रोग्राम में पत्र लिखना चाहता हूं, तो आपकी परमिशन चाहिए।
अच्छा। ओहो।
ये इन्होंने कहा है। मैं बहुत छोटे से गांव में रहने वाला एक व्यक्ति हूँ, मेरे गाँव का नाम कशेली है और थोड़ी बहुत ज़मीन है। मैं बरसात के मौसम में तीन चार महीने फ़सल पकाने का काम करता हूँ। बाकी महीने तो गाँव में मेहनत मजदूरी करनी पड़ती है, उसी से मेरा गुजारा चलता है। बस इनके पूरे पत्र में सारे कार्यक्रमों की तारीफ़ के साथ मुख्य रूप से बात यही लिखी है कि मैं दूसरे कार्यक्रमों में पत्र लिखूं, इसके लिए मुझे आपकी परमिशन चाहिए।
बिल्कुल परमिशन की ज़रूरत ही नहीं है अमरकांत जी, आप बता दें इन्हें। अनंत गोपाल जी, बहुत बड़ी बात है कि आप अनाज उगाते हैं, तो हम सभी किसानों को ख़ास तौर से इस प्लेटफॉर्म से धन्यवाद कहना चाहते हैं। हम आभारी हैं, यूँ कहें कि पूरा देश आप सबका ऋणी है कि अनाज या फल, सब्जी, इन सारी चीज़ों का कोई भी विकल्प नहीं है। आप लोग बहुत महान कार्य करते हैं, पुनीत कार्य करते हैं, हम सबका पेट इसी से भरता है। जैसे कि सैनिक हमारे जो जवान हैं वो सीमा पर हमारी हमारी सुरक्षा करते हैं, वैसे ही आप भी हमारे लिए जीवन आधार हैं। तो बहुत अच्छी बात है कि आप बहुत बड़ा काम कर रहे हैं और आप जैसे लोग खत लिखते हैं तो अच्छा लगता है हमें। और परमिशन की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका कार्यक्रम है, आपकी जब मर्जी हो पत्र लिखें, शामिल होगा, हमें भी अच्छा लगेगा और आपको भी अच्छा लगेगा।
रेणु जी, श्याम बहादुर सिंह भिलाई छत्तीसगढ़ के हमारे श्रोता है।
<laughs> आपके मुस्कुराने से जी।
पहले तो इन्होंने कार्यक्रमों में जो बदलाव हुआ है वो उसके बारे में कहना है इनका कि ये ठीक नहीं है आपका बदलाव।
हम्म।
विशेष रूप से इनको जो समाचार सुनने नहीं मिल रहे हैं, हमारे समाचार जो प्रसारित हुआ करते थे वो समाचार प्रसारण बंद हो गया है।
जी जी।
तो ये एक इनकी जो समस्या है, कष्ट है इनको कि विविध भारती गानों के साथ समाचार भी देता था, अब वो बंद कर दिया आपने, तो हमें समाचार के लिए कहीं और भटकना पड़ता है।
बिल्कुल। जी हाँ, बिल्कुल नहीं चाहते कि ये आप कहीं और भटकें, समाचार के लिए हो या गीत संगीत के लिए हो। अमरकांत जी, हम यही कहेंगे श्रोताओं से कि देखिए, अभी हमने सुबह आठ बजे समाचार प्रभात शुरू किया है। कुछ बदलाव जो हुए हैं उन्हीं के तहत ये भी हुआ है कि हमने शाम का समाचार बंद किया है। लेकिन हाँ, जो आपने कहा कि शाम को एक बार समाचार मिलना चाहिए, देश विदेश की खबरें हमें मिलनी चाहिए, तो जब फिर बदलाव होगा तो हो सकता है कि आपको फिर से समाचार सुनने को मिल जाए और आप जानकारी हासिल कर सकें। तो श्रोताओं, इसी तरह से कार्यक्रम सुनते रहिए और देश विदेश की जानकारी, सेहत की बातें और ढेर सारे गीतों के साथ विविध भारती के साथ बने रहिए।
एक बात इन्होंने कहा कि हाँ ठीक है, चलो आपने मेहराब गज़ल और अनुरंजनी शुरू किया, वो अच्छी बात है, कार्यक्रम भी अच्छा लगा इन्हें। पिनाज मसानी का जो हमारे यहाँ से गया, शिव कुमार शर्मा जी की भी इन्होंने जो सरोद वादन है वो सुना होगा।
जी।
इसके बाद इनका कहना है कि एफएम पे कोई समस्या नहीं है, कार्यक्रम सुनाई देते हैं, लेकिन शॉर्ट वेव पर आप एक साथ दो दो मीटर पर प्रसारण क्यों करते हैं? अब इन्होंने टाइम भी बताया है कि इतने बजे से इतने बजे तक यहाँ पे, फिर इतने बजे से इतने बजे तक यहाँ पर। तो ऐसा क्यों करते हैं आप? आगे इन्होंने ये भी कहा है कि ये मत कहिएगा कि मोबाइल पे सुन लें। हाँ, आप गाँव वालों की परेशानियाँ आप क्या समझेंगे, आप शहर वाले हैं, आप लोगों के लिए तो हर चीज आसान है, इसलिए मोबाइल का राग मत अलापिएगा।
क्या बात है, ये तो हमने कभी कहा ही नहीं कि फ़ोन पर सुन लीजिएगा। हैं? देखिए, जहाँ तक कार्यक्रम की बात है, अनुरंजनी और मेहराब गज़ल की बात है, आप कह रहे हैं कि आप और जगह सुन सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। लेकिन कुछ श्रोता, जैसे कि आपने खुद कहा है कि एफएम या जो भी और चैनल है आप उसको नहीं सुनना चाहते हैं, तो जाहिर है कि आप ट्रांजिस्टर पर ही सुनते हैं हमें, और हम इस बात को समझते हैं। और उस पर सुनने का जो मज़ा है वो बिल्कुल अलग है। उसका जो एक तरह से कहते हैं ना कि अपनापन लगता है, या यूं कहें कि पूरा प्रसारण जैसे लगता है कि हम प्रसारण ही सुन रहे हैं, ऐसे लगता है कुछ फ़ोन पर कुछ अलग तरीके का उसका अंदाज़ हो जाता है। सबका अपना अपना अंदाज़ होता है और हमारे कुछ श्रोता बिल्कुल नहीं पसंद करते ऐप पर सुनना, लेकिन फिर भी जिसके पास है उसकी सुविधाएं भी बहुत सारी हैं। ऐसा नहीं है कि उसको हम नकार नहीं सकते, क्योंकि आप कहीं भी कभी भी सुन लेते हैं। तो इस तरीके की चीज़ें हैं, जिसको जो सूट करती है वो कर लेता है, और अपनी अपनी पसंद होती है। जैसा हमने कहा कि कुछ मौसम किसी को पसंद होता है, कुछ मौसम किसी को पसंद होता है। और समाचार की बात है, बहुत सारे श्रोता हमारे चाहते थे कि उसको बदलना, और इस तरीके की बातें बराबर आ रही हैं। लेकिन आज Patravali समाप्ति की ओर है, तो इस बार तो पता बता दीजिए अमरकांत जी।
जी बिल्कुल, मैं तैयार बैठा हूँ पता बताने के लिए। पता नोट करें, कार्यक्रम का नाम लिखें Patravali, vividh Bharati सेवा, आकाशवाणी, पोस्ट बॉक्स नंबर एक नौ सात शून्य पाँच, मुंबई चार शून्य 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 नौ एक। अब आज के इस कार्यक्रम से मुझे यानी अमरकांत
और मुझे यानी रेणु चतुर्वेदी को दीजिए इजाजत।
नमस्कार।
नमस्कार।
Patravali में श्रोता सुन रहे थे अपने पत्रों के उत्तर।